नमस्कार दोस्तों आपके साथ मैं हूँ संजीव जोहान तो दिल्ली जिसे अक्सर दिलवालों की दिल्ली कहा जाता है लेकिन दिल्ली वालों को भापना बहुत मुश्किल होता है और ये मुश्किल इस बार आपके सामने वे आई क्योंकि आप ये मुश्किल काम नहीं कर वैसे तो इस बार के लोग सवाज चुनाव में हर्याना और उत्तरप्रदेश के राज्यों से विपक्षी दलों का फिर से उभार देखने को मिला है लेकिन दिल्ली की कहानी अलग थी भारती जनदा पार्टी ने दिल्ली में क्लीन स्वीप की हैट्रिक हासिल की इस नतीजे ने कई जुनावी पंडितों को घलत सावित कर दिया क्योंकि दो प्रतिद्वन्दी आमादी पार्टी और कॉंग्रेस ने बीजेपी को रोकने के लिए हाथ मिलाया था लेकिन दिल्ली में बीजेपी के विजह रत को ये गड़बंधन रोक नहीं पाया दिल्ली की लोकसवा सीटों पर घौर करने वाली बात ये रही कि साथ सीटों पर जीत का अंतर कम हुआ है अलगि बीजेपी की जीत इसकी इस्थानी एकाई के लिए मनोबल बढ़ाने वाली है राजदानी की मतदाताओं ने बीजेपी द्वारा निर्धारित नाशनल नेरेटिव को प्रात्मिक दा दे राज्य और राष्ट्री चुनाव नतीजों के बीच का जो फर्क है वो बताता है कि दिल्ली के वोटर मतदान करते वक्त इस्थानी एशासन और व्यापक राष्ट्री मुद्दों के बीच के अंतर को समझते हैं और इसलिए अब ये जान लेते हैं वो कौन सी वज़े थी जिससे दिल्ली की ये सियासी जंग बीजेपी की पक्ष में एक तरफा बन गई और आप पूरी तरह से सिमट गई दरसले इस चुनाव में बीजेपी के नए लेकिन अनुभवी उमिद्वारों को लाकर बीजेपी ने जातर मौजूदा उमिद्वारों की जगा नए चेहरे उतारने का एक रणनीतिक फैसला किया इसे पार्टी में नई उर्जा और नजरिये का संचार हुआ नए चेहरे कोई नो सिखे नहीं थे उन्होंने नगर निगम स्तल पर अपने कौशल को अच्छी तरह से निखा रहा था उन्हें से तीन पूर्व नगर निगमों के मेर रह चुके थे पश्मी दिल्ली से बीजेपी सालसत कमल जीत सहरावत ततकालीन दक्ष्णी दिल्ली नगर निगम के पूर्व मेर थे इसी तरह पूर्वी दिल्ली का प्रतनिद्यतु करने वाले हर्ष मलोत्रा ने पूर्वी दिल्ली नगर निगम का नित्रतु किया था उत्तर पश्मी दिल्ली से जीत दर्श करने वाले योगेंदर चंदोलिया उत्तर दिल्ली नगर निगम में टॉप पर थे। BJP की पसंद जमीनी स्थरप्रशासन के आनुवावाले नेताओं पर उनके विश्वास को दर्शाती है। पूर महापारों के अलावा अन्य उमीदवारों को भी कई शेत्रों कारुभव हैं। जैसे दक्षनी दिल्ली के उमीदवार रामवीर सिंग विदोडी मौझूदा वक्त में दिल्ली विदानसवा में विपक्ष के नेता है। चादनी चौक के नए सांसत प्रमीन खंडेलवाल एक मशूर वियापारी नेता है। वो Confederation of All India Traders Union के चीफ हैं। ये एक प्रभावशाली संस्ता है जिसने 2005-06 में दिल्ली में सीलिंग और तोड़ वोड के दौरान काफी सुर्ख्या मटोरी थी। इस दौरान खंडेवाल वियापारियों और स्थानिय निवासियों दोनों के लिए एक कट्टर वकील के तौर पर उपरे थे। इन लोगों को उतार कर बीजेपी ने सही फैसला किया। लेकिट इस मामले में आप पिछड़ गए। क्योंकि आमादी पार्टी और कॉंग्रेस सीट का बटवारा कैसे हो ये फैसला नहीं कर पा रहे थे। बीजेपी ने वोटिंग से करीब 70 दिन पहले सभी साथ सीटों पर अपने उमिद्वारों का एलान कर दिया था। दिल्ली में 25 में को मतादान होना था और बीजेपी की पहल से ही चल रही जो बीजेपी की तैयारी थी, वो पहले से ही चल रही थी। उस तैयारी से फाइदा यह हुआ कि बीजेपी को जनसंपर का काफी मौका मिला, काफी वक्त मिला। बीजेपी की उमिद्वारों ने अपनी पब्लिक रैलियों के तैयारियां बहुत साफधानी पूर्वक की। पार्टी कार्करताओं और मद्दाता दोनों से जमीनी स्तर पर जोड़ने के लिए एक अच्छी खासी मजबूत तैयारी की गए। आप कॉंग्रेस गडबंधन के खिलाफ अपनी चुनावी रणनीत में बीजेपी बेहद एक्टिव रही। इस गडबंधन को एक ऐसा खत्रा मानती है जो दिल्ली में उसकी मौजूदगी को कमजोर कर सकता है। बताया, वहीं कॉंग्रेस पार्टी में चल रही अंदुरुनी उथल-फुथल से बीजेपी किस्तिती और मजबूत हो गई। टिकेट बाटने के तौरान आंतरिक कला विशेश रूप से साफ हो गई और सामने आ गई। जिससे कॉंग्रेस के अंदर काफिया संतोष पैदा हो गया। इसकले का नतीजा दिल्ली कॉंग्रेस अध्यक्ष अरविदर सिंग लवली के स्तीफे के तौर पर सामने आया। इसे पार्टी कारिकरताओं के हितों के विपरीद बताया। लवली के बाद राजकुमार जोहान, नसीब सिंग और नीरज बसोया सहित अन्य सीनियर नेताओं ने भी बीजेपी का दामन थाम लिया। इस्तीफों के इस लहर और उसके बाद प्रमुक हस्तियों के बीजेपी में शामिल होने से बीजेपी का मनोबल काफी बढ़ गया। इससे ना केवल बीजेपी को नंबर गेम में मजबूती मिली बलकि इस बात को भी बुखता किया कि दिल्ली में इंडिया ब्लॉक के अंदर सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। बीजेपी को पता था कि अर्विंद केजिवाल का दिल्ली की मरदाताओं पर काफी प्रभाव है और वो उन्हें एक बड़ा खत्रा मानते थे। केजिवाल की लोक्रियता काफी हद तक उनकी जन कल्यानकारी योजना उपरा धा रहे थी। जो लगातार लोगों को पसंद भी आ रही है। अलाकि जैसे जैसे चुनाम नजदीक आये केजिवाल खुद को विवादों में गेगिरा हुआ पाए। लगातार कुछ ऐसे विवाद थे जो केजिवाल को खेड़ते रहें। दिल्ली शराब गोटाला मामले में केजिवाल को जेल बेज दिया गया। इस घटना को व्यापक रूप से विवक्ष को कमजोर करने के लिए बीजेपी के नित्त वाली केंद सरकार दोरा रची गई राजनेतिक प्रतिशोद के तौर पर देखा गया। नतीजतन केजिवाल को काफी सानवूत मिली और चुनाव पर जार करने के लिए सुप्रिम कोर्ट से अंतरिम जवानत मिली। यह सेनारियो बीजेपी के लिए एक खतरनाक चुनावती बन गया। हलकि इसके बाद कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिसे बीजेपी को अच्छा खासा फाइदा बेंता नजर आया। आपकी आंतरिक कला तब सामने आई जब राजसभा 77 स्वाती मालिवाल ने मुख्यमंतरी आवास पर केजवाल के पिये दोरा शारेरिक हमला करने का अरोप लगाया। इस घटना का बीजेपी ने केजवाल की इमेज को और खराब करने के लिए बीजेपी ने बहुत अच्छे से बहुत चत्राई से इस पूरी घटना का फाइदा उठाया और उन्हें ना किवल फ्रष्ट बलकि महिला विरोधी तक साबित करने की कोशिश की अंतरिम जमानत प पंजाबी और जाट समधायों से कोई भी उमीदवार खड़ा करने में फेल रहे हैं जिनका शहरी और ग्रामीर दिल्ली दोनों में काफी प्रभाव था इससे भी जाधा चौकाने वेली बात ये कि इंडिया ब्लॉक ने बीजेपी की दो महिला प्रतनिदियों का वकाबला क करने के लिए एक भी महिला उमीदवार मैदान में नहीं उतार जिसका नुकसान आप और कॉंग्रेश को जहिलना पड़ा लेकिन बीजेपी को पता था कि दिल्ली जैसे चाहर में भी जाती और लिंक संबंधी फैक्टर है क्योंकि मंगलबार को आई रतीजों के बाद बीज जिद्वारी तैकी गई तो जाती समीकरण पर भी बीजेपी ने बहुत भ्यान दिया था तो अगर जाती समीकरण पर नजर डाले तो उत्तर पूर्वी दिल्ली से तीसीरी बार सांसत बने मरोश्तिवारी पूर्वाचली और प्रामण समदार इनका प्रत्नेद्रु करते है हर्ष मलोत्रा और बांसरी सुराज दो नुपंजावी हैं जो हरियाना से जुड़े होने की वज़े से काफी एहम हो जाते हैं पश्चिमी दिल्ली से एक और महिला सांसत कमल जीत से रावत प्रभावशाली जाट समुदाय से आती है चानी चौक में वैश प्रमीर खंडेरवाल की जीत हुई क्योंकि वैश विरादरी बहुत है चानी चौक के एलाके थे जबकि दक्षनी दिल्ली से रामवीर सिंग भी दोड़ी गुर्जर समुदाय से थे इसके लावा आरक्षित उत्तर पश्चमी लोकसभा इलाके में दलित जाती के योगेंद चदोलिया ने जीत हासिल की क्योंकि दिल्ली को अगर भापना है तो दिल्ली के दिल को टटोलना ही नहीं उसकी कहानी और उसकी नपस भी पता होनी चाहिए जो आप नहीं भाप पाई जिस कारण आप दिल्ली में शुन्य पर सिमट कई है नमस्कार श्रेष्ट भारत पर खपरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत